बढ़ते हैं chapter number 9 पे जिसका नाम है forest and life जंगल और इसके बारे में जो जिन्दगी है उसके बारे में तो यहां पे question answers की back access की starting करते हैं filling the blank से सबसे पहले number one dash people live in the forest कौन से लोग जंगल में रहते हैं आदिवासी number two is about dash percentage of earth vegetation and animal live in and grow in the forest धर्ती की कितनी vegetation और कितने animal जंगल में रहते हैं about 70% the roots of trees hold the dash पेडों की जड़े किसको पकट के रखती है soil को मिट्टी को cutting of trees destroy a dash of wildlife पेड काटने की वज़े से जंगली जानरों का क्या खतम हो जाता है क्या नस्ट हो जाता है उनका habitat मतलब उनका घर next है true falls there are many forests in Punjab पंजाब में काफी सारे जंगल है answer is false पंजाब में जादा जंगल नहीं है we should not cut the forest हमें जंगलों को नहीं काटना चाहिए answer is true the आदिवसी people cure diseases with herbs and shrubs आदिवसी लोग जो होते थे बिमारियों का इलाज herbs और shrubs से करते थे answer is true water cycle is disturbed with cutting of trees पानी का जो cycle है वो पेड़ों की कटाई की विज़े से पूरा का पूरा उसका संतुलन बिगड़ जाता है खराब हो जाता है answer is true सफेदा tree needs a lot of water for its growth सफेदा के पेड़ को काफी सारा पानी चाहिए उसकी growth के लिए answer is true next यहाँ पे है matching तो matching में state और आधिवासी tribe की state में रहते हैं यह दिया हुआ है तो हमें मिलान करना है इसका असाम, असाम में रहते हैं बुदोष, राजिस्तान में रहते हैं भील, मध्यप्रदेश में रहने वाले हैं गौंद, जारकंड में रहने वाले हैं मुंदा next question is, what do you mean by forest? जंगलों से आपको क्या मतलब समझाता है? it is the large land covered with the trees, काफी सारा land है जो पेड़ों से गिरा हुआ है और woody vegetation, यहाँ पे woody vegetation present है various plants and animals are found there, काफी सारे जानवर और पेड़ पोदे वहाँ पे पाए जाते हैं, some tribes also live in forest, काफी सारे जंगली tribal people जो है आदिवासी लोग जो है वहाँ पे रहते भी हैं who are आदिवासी people, आदिवासी लोग कौन होते हैं, those people who live in and depend on forest, वो लोग जो जंगल में रहते हैं, जंगल में ही अपने basic needs को पूरा करने के लिए उसे के उपर depend करते हैं, वो होते हैं, आदिवासी लोग next question, which efforts can we make to cover up the laws of forest in Punjab, Punjab में जो जंगलों का नुकसान हो रहा है, उसके नुकसान की भरपाई करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, we should use less paper and recycle waste paper, हमें कम कागस का इस्तमाल करना चाहिए और जादा से जादा कागस का इस्तमाल करने के बाद, उसको recycle भी करना चाहिए, plant more trees, जादा से जादा पेड उगाने की कोशिश करिए, avoid things prepared from trees, पेडों से बनी चीजों का इस्तमाल थोड़ा कम करिए, उस ताकि उसको हम पेडों की कटाई कम कर सके, next question is, what things should be ensured before planting a tree, पेड उगाने से पहले किन चीजों को निश्चित करना जरूरी है, we use wasteland for planting trees, पेड उगाने के beneficial plant should be chosen, वो पेड उगाने चाहिए, जो हमें फाइदा दे, next question, what can we do to save forest, जंगलों को बचाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, या फिर हम क्या कर सकते हैं, reuse paper, paper को दुबारा इस्तमाल करिए, use wood in a judicious way, सही डंग से लकडी का इस्तमाल करिए, we should not waste eatables, हमें खाने वाली चीज and preservation of food, खाने को किस तरीके से हम store करके रख सकते हैं, और किस तरीके से उसको ज्यादा समय के लिए बचा सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं, preservation, शुरू करते हैं, question answer से, question number one is, which kind of food products decay soon, कौन से तरीके का खाना जो है, जल्दी खराब हो जाता है, answer कहा है, bread, चपाती, vegetables, second question, which kind of food products do do not decays, उनकों से तरीके का food product जो है, जल्दी खराब नहीं होता, pulses and wheat, डालें और गेहूं, अगर यहाँ पे कुछ टेकनिक दी गई है, जो हम use करते हैं, food को preserve करने के लिए, refrigeration है, boiling है, adding sugar, salting, boiling, तो सबसे पहले cooling method दिखाया गया है, जो fridge में हम खाना रखते हैं, second number पे salting, जि चीनी डाल कर हम उसको भी store कर सकते हैं, जादा समय के लिए, आगे यहाँ पे pickle, pickling दिखाई गई है, canning है, cans में हम खाना store कर सकते हैं, और इसके लावा drying, चीजों को सुखा कर भी हम उसको जादा समय के लिए store कर सकते हैं, next question पे बढ़ते हैं, why is it necessary to boil milk, दूद को boil करना जरूरी क्यों है, by boiling, milk can be stored for some time by killing the bacteria present in milk, दूद में जो bacteria present होता है, वो boiling करने से मर जाता है, जब boiling करने से इसका बैक्टीरिया खतम हो जाते हैं, तो हम दूद को थोड़े समय के लिए, जादा समय के लिए उसको store करके रख सकते हैं, next question is, what kind of मुरब के example दे सकते हो, यहां पर मैंने लिखवा है, आमला, एपल, कारेट, मुरबा, next question, how can the decaying of the food be assessed, खाना खराब हो रहा है, यह हम कैसे पता लगा सकते हैं, change in color of food, food के रंग में जो बदला आवाता है, उससे देखके, and a bad smell indicates the food is decaying, और उसमें से जो खराब smell आने लगती है, उस में लिखवाया है, milk, green vegetables, fruits, meat, bread, etc. आपको अगर कुछ और भी पता है, तो आप यहां पर वो चीज़े लिख सकते हैं, next question पर बठते हैं, various method of storing the grains are discussed in the chapter, इस chapter में काफी सारे method अभी हमने discuss की है, जो ग्रेंस को स्टोर करने के लिए इस्टमाल किये जाते हैं, write about the method you like the most, आपक काफी पसंद है, I like the method in which grains are dried in sun and stored in drum, मुझे वो method पसंद है, जिसमें हम दानों को सुरज की रोशनी में सुखाते हैं, और उसके बार drum में स्टोर कर देते हैं, इसके लिए हम कौन सी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, यह method इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, wheat grains के लिए, आप इस Pulses contain protein and protein absorb the poison quickly, pulses में protein present होता है, और वो pulses का protein, poison को फटा-फट से absorb कर लेता है, thus insecticides used for storing pulses are more harmful, इसलिए जो हम insecticide कीडे मकडो को मारने के लिए जो दवाइस देमाल करते हैं, वो pulses के उपर सिदकनी हमारे लिए हामफूल हो सकती है, next question is, why are fruits and vegetables kept in cold store, fruit और vegetable को थंडी जगा के उपर क्यों रखा जाता है, fruits and vegetables remain fresh for long time by storing them in huge refrigerator, जब हम उनको थंडी जगा के उपर रखते हैं, तो हम उनको ज़्यादा समय के लिए store कर सकते हैं, इसलिए हम उनको थंडे stores में रख सकते हैं, आगे है matching, तो matching में आपको ये बताना है कि कौन सा method कि इस चीज़ को store करने के लिए रख सकते हैं, milk को storing के लिए boiling, pickle of lemon, lemon के अचार को store करने के लिए oiling, peppermint leaves, पुदीने की पत्ते को सुखा कर drying करके, jamun and grapes को refrigerating, fridge में रखकर, मुरब्बा औफ आमला, आमले को मुरब्बे को हम store कर सकते हैं by adding sugar आगे बढ़ते हैं, chapter number 11, changing trends of food, food में कौन-कौन से अभी trends जो है, change हो रहे हैं, बदलाव आ रहे हैं question है, question number 1, from where do the farmer get information about the new seeds, नई seeds के बारे में farmer को कहां से पता चलता है मैंने क्या लिखवाया यहां पर from television, TV पर भी news flash हो सकती है, इसके इलावा रेडियो के उपर भी news जो है, वो आ जाती है next question number 2, next question is, name the subordinate professions of agriculture, agriculture के साथ-साथ कौन-कौन से profession हम कर सकते हैं number 1 is, selling milk, दूद बेचने का काम कर सकते हैं, pickle making, अचार बनाने का काम कर सकते हैं, selling chutney, chutney बना कर बेचने का काम कर सकते हैं, cattle rearing है, fish farming है, mushroom farming है, bee keeping है, etc next question है, what jobs are done by women, ladies जो है, ओरतें जो है, कौन-कौन से काम साथ में कर वा सकते हैं, they take care of kettles, वो kettles का दियान रख सकते हैं, prepare chutneys बनाने का काम, spices, मसाले तियार करने का काम, and मुरब्बास for selling purposes, बेचने के लिए मुरब्बास तियार कर सकते हैं next question, what do the farmers of the other states do to earn bread for their family when their crops are damaged, जब किसानों की, दूस्टे शेहरों के किसानों की, crops जो है, खराब हो जाती हैं, तो वो अपने परिवार का पेट भरने के लिए, bread मतलब उनका खाना अरेंज करने के लिए, क्या कर सकते हैं, they move to other states to do agricultural based jobs and earn their livelihood, तो वो एक जगा से दूसरी जग रहने के लिए जाते हैं, ताकि वो वहाँ जाकर agriculture के based काम कर सके और अपने earning जो है, अपना पैसा जो है, रहने के लिए, अपना जेव खर्च के लिए पैसा कमा सके, next question is, which type of food should be taken to keep healthy, कौन सा खाना जो है, हमें तंदरुस रहने के लिए खाना चाहिए, we should take milk, हमें दूद पिना चाहिए, घी खाना चाहिए, बटर, आर्मंड, कर्ड, सीरियल, etc. to maintain our health, अपनी सेहत अच्छे बनाई रखने के लिए, आगे है, question number six, collect an information about the food habits of your friends and write what they eat, आपको अपके friends की food habits और उनका नाम लिखना है, कि वो क्या क्या खाते हैं, तो ये एक example मैंने किया हुआ है, बाकि आप खुद कर सकते हैं, name of the friend, friend का नाम लिखना है, what he eats, वो क्या खाता है, आपको उसके बारे में लिखना है, last chapter यहाँ प food, खाना खाना और उसको पचाना, उसके बारे में ये chapter है, शुरू करते हैं, back exercise से, filling the blanks, number one, dash is a body building nutrient, body building nutrient कौन सा है, option में टिकिया हुआ है, protein, protein जो है हमारी muscle को बिल्ड करने में help करता है, number two, dash help in the formation of teeth, bones and blood, दांतों की, हड्डियों की और, बलड को बनाने के लिए कौन सी च dash to our body, fat हमारी body को क्या देती है, energy देती है, dash keeps our body temperature in balance, हमारी body temperature को balance में रखने के लिए क्या चिस काम आती है, water, पानी, we get dash from the sunlight, सूरज की रोशनी से हमें क्या मलता है, vitamin D, true, false हैं यहाँ पर, rice, wheat and potatoes keep vitamins, rice, चावल, wheat, कनक और potato, आलू, इन तीनों में कह रहे हैं, vitamins होते हैं, नहीं, यह तीनों में खाने में मीठी होती हैं, और मीठी चीज में carbohydrates present होता है, vitamins नहीं होते हैं, इसलिए answer है, false, water controls the temperature of body, पानी जो है, अमारे body के temperature को control करके रखता है, answer is true, sugar and starch are rich in carbohydrates, sugar और starch जो है, carbohydrates के sources होते हैं, answer is true, vitamins save us from diseases, vitamin हमें बिमारियों से बचाते हैं, answer is true, milk is a complete diet, milk को हम complete diet मतलब complete food बोलते हैं, क्योंकि इसमें सारे की सारे पोशिक तत्व जो है, पाई जाते हैं, इसलिए answer is true, next question is, why do we eat food, हम खाना क्यों खाते हैं, food give energy to our body, food हमारे शरीर को energy देता है, ताकत देता है, it is also necessary for the growth of the body, और ये हमारी body की growth के लिए भी ज़रूरी है, and also saves us from getting ill, और हमें ये बिमार होने से बचाता है, इसलिए खाना खाना हमारे लिए ज़रूरी है, name energy giving nutrients, वो nutrients का नाम बताना है, जो हमें energy देते हैं, दो तरहें के nutrients से हमें energy देने वाले, carbohydrates and fats, next question, name the various sources of food that grows our body, हमारी body को grow करने के various sources का नाम बताना है, अब body किसे grow करती है, protein से, तो protein किस चीज़ से मिलते हैं, egg, milk, fish, meat, पनीर, peas, pulses, etc, are the main sources of protein, which are necessary in the growth of body, question number 6, why should we eat food slowly, हमें खाना धीरे-धीरे, क्यों चबा कर खाना चाहिए, saliva is secreted by salivary glands, which is present in our mouth, हमारे मूँ में एक gland present है, जिसको बोलते हैं, salivary gland, ये gland saliva को secret करने के लिए मदद करता है, अब saliva क्या है, थूक मूँ में जो थूक बनता है, उसको बोलते हैं saliva, when we chew slowly, जब हम धीरे-धीरे खाना खाते हैं, saliva is mixed with food, तो ये थूक जो है, हमारे खाने के साथ mix हो जाता है, and help in digestion of food, और ये हमारे खाने को पचाने में मदद करता है, next question 7 है, tick the correct option, number 1, with which organ can we sense taste, हम कौन से organ के साथ स्वाद को sense कर सकते हैं, कौन से organ के साथ स्वाद देखते हैं, tongue के साथ, which substance in the mouth make the food sweet, मुँ में कौन से चीज़ है, जो खाने को मीठा बना देती है, saliva, from which organ does food start digesting, कौन से हिस्से से body के food जो है digest होना पचना शुरू हो जाता है, मुँ में हमारा खाना पचना शुरू हो जाता है, which nutrient are present in a balanced diet, balance diet में कौन से nutrient present होते हैं, protein, carbohydrates, minerals, या फिर all, ये सारे तीनो nutrients जो हैं, इसलिए all दिखवाया गया है यहाँ पे, तो तीनो nutrients balanced diet में present होते हैं, what do the players eat to get instant energy, फटाफट से energy हासिल करने के लिए players क्या खाते हैं, उनकी diet में एक चीज़ शामिल रहती है, वो होती है, glucose, ताकि उनकी body को फटाफट से हम energy दे सके, next, tick the correct, true and false, we get more energy from fats than carbohydrates, carbohydrates, we should eat food slowly by chewing it, हमें खाना धीरे धीरे अच्छे से चबा कर खाना चाहिए, answer is true, undigested food is extracted from the body through anus, जो खाना पचता नहीं है, वो body में जी anus के जरीए बाहर निकल जाता है, release हो जाता है, answer is true, we should drink 8 to 10 glasses of water daily, हमें हर रोज 8 से 10 गलास पानी के पीने चाहिए, answer is true, saliva inside the mouth makes the food hard, मूँ में जो थूप प्रेजेंट है, वो खाने को hard कर देता है, answer is false, तो chapter यहाँ पे 12 भी complete होता है, thank you students.